Hello friends, welcome to my YouTube channel Saas bahu rasoi. आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही मशहूर राजस्थान की फेमस सब्जी। हम राजस्थानियों के लिए दाल बाटी दिल है तो बेसन गट्टे की सब्जी तड़का है। आज हम राजस्थान की मशहूर सब्जी जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है और किसी भी ओकेज़न पर या हलवाई लोग इसे ज़रूर बनाते हैं और ये हमारे घरों में भी अक्सर बनाई जाती है। दाल बाटी चूरमा के साथ या ढाबे की मशहूर सब्जी जो बनकर तैयार होती है, आज मैं उसे बनाकर बताऊंगी। इसे घर में बनाकर आप ज़रूर से ट्राई करें, ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और अगर आपके घर में मेहमान आने वाले हैं तो आप इसे ज़रूर से बनाएं। राजस्थान का असली स्वाद अगर बोलते हैं तो वो बेसन गट्टे की सब्जी में है। बेसन गट्टे की सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और आप भी इस सब्जी को बनाकर राजस्थान का असली स्वाद घर बैठे ले सकते हैं। ये बेसन गट्टे जो है मुंह में घुलते ही एकदम से गायब हो जाएंगे और बहुत ही मज़ा आने वाला है इस सब्जी को खाकर। ये आप गरम-गरम पराठे के साथ, रोटी के साथ, नान के साथ, किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं फ्रेंड। इसे आप ज़रूर बनाएं और ट्राई कीजिए। आइए हम बनाते हैं अपनी किचन में। तो चलिए, इसके लिए मैंने, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है फ्रेंड तो प्लीज़ दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और प्लीज़ हमें बताएं कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी और आपके घर पे बनती है या नहीं। तो चलिए फ्रेंड, अब हम शुरू करते हैं बेसन गट्टे की सब्जी बनाना। ये सब्जी बनाना बहुत ही आसान है। आज हम इसे ही बनाकर और आपको बताएंगे कि ये किस तरह से बनती है। इसके लिए मैंने दो कटोरी बेसन ले लिया है। बेसन में अब हम मसाले मिक्स करेंगे फ्रेंड। यहाँ मैंने एक चम्मच नमक लिया है, एक चम्मच मैंने यहाँ पर हल्दी ली है और दो चम्मच मैंने यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर लिया है और एक चम्मच मैंने सूखा धनिया लिया है। अब जो खड़ा धनिया आता है हम उसे भी इसमें मिक्स करेंगे ताकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और थोड़ा मैंने अजवाइन भी इसमें क्रश कर लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच दही डालेंगे, वो ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए दोस्तों, और इसे अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। ये देखिए, अब इसमें हम मोइन के लिए डेढ़ चम्मच तेल डालेंगे और इसे धीरे-धीरे मिलाते रहेंगे, अच्छे से गूंथ लेंगे बेसन को। इसमें हमें पानी ज़्यादा डालने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ये वैसे भी गीला हो जाता है जल्दी। हमें थोड़ा सॉफ्ट डो लगाना है। इसके लिए मैंने बिल्कुल हल्का सा पानी लिया है, थोड़ा सा। इस तरह से हमें डो रेडी कर लेना है। अब हम इसके गट्टे बनाकर तैयार करेंगे दोस्तों। आप इसकी छोटी सी लोई लें और उसे ऐसे घुमाते रहें। आप किसी भी शेप में अपने गट्टे तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, गट्टे हमारे ज़्यादा हार्ड नहीं होने चाहिए फ्रेंड, इसके लिए हमने मोइन लिया है, ऑयल डाला था, उससे हमारे सॉफ्ट बन के तैयार हो जाएंगे, एकदम मुंह में रखते ही घुलेंगे। इस तरह से हम सारे गट्टे रेडी कर लेंगे दोस्तों। मैं यहाँ छोटे ही गट्टे बना रही हूँ। आप चाहें तो इन्हें गर्म पानी करके कढ़ाई में भी उबाल सकते हैं और कुकर में भी बॉईल कर सकते हैं। हम यहाँ कुकर में बॉईल करेंगे फ्रेंड। हमारे गट्टे बनके सारे रेडी हो चुके हैं। अब मैंने यहाँ पे कुकर लिया है। कुकर में हम तीन ग्लास पानी ऐड करेंगे और इसके अंदर हम गट्टे हमारे डाल देंगे सारे जो हमने अभी रेडी किए थे। ध्यान रहे फ्रेंड, गट्टे टूटे ना, आराम से हल्के हाथों से ही हमें इसे डालना है। ये देखिए, इस तरह से मैं सारे गट्टे इसमें डाल दूंगी और एक विसिल लेने से ही ये सारे गट्टे हमारे पक जाएंगे। अगर आप कढ़ाई में बना रहे हैं दोस्तों तो आपको गट्टे कैसे पके इसका भी मैं बता देती हूँ। उसमें क्या है कि गट्टे थोड़े से फूल जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि गट्टे हमारे पक चुके हैं। ये देखिए, मैंने इसकी विसिल ले ली थी और इसे निकाल लिए थे। अब ये देखिए हमारे गट्टे कितने अच्छे फूल गए हैं और इसमें इस तरह से बबल्स भी पड़े हैं। बबल्स पड़ने से भी पता चल जाता है दोस्तों कि हमारे गट्टे काफ़ी अच्छे से पक गए हैं। अब ये जो पानी है इसे हम फेंकेंगे नहीं, इसे हम रीयूज़ करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारे गट्टे काफ़ी अच्छे से पक गए हैं। अब हम इनके छोटे-छोटे से पीसेस कर लेते हैं। ये देखिए, कुछ इस तरह से हम पीसेस कर लेंगे इनके। अब इस सब्जी को दो तरह से बनाई जाती है दोस्तों। ये जो हमने पीसेस किए हैं इन्हें हम पहले ऑयल में फ्राई भी कर सकते हैं और इसे डायरेक्ट भी बना सकते हैं। हम इसे डायरेक्ट बनाकर बताऊंगी मैं आपको। अगर आपको फ्राई वाले पसंद है तो आप ऑयल रखकर इसे फ्राई भी कर सकते हैं, पर उसमें तेल ज़्यादा हो जाता है दोस्तों, इसीलिए हम इसे फ्राई नहीं करेंगे, डायरेक्ट बनाएंगे। ये देखिए, अब मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में मैंने तीन टेबल स्पून ऑयल ले लिया है दोस्तों। इसमें थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा ही चाहिए अदर सब्जी के अकॉर्डिंग। ये देखिए, इस तरह से हम तेल को गर्म कर लेंगे। अब चलिए, अब हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। पहले मैं इसमें खड़े मसाले ऐड करूंगी। मैंने यहाँ पे एक दालचीनी का टुकड़ा, दो साबुत लाल मिर्च, तीन तेज पत्ता और खड़ा धनिया भी क्रश करके मैंने इसमें डाल दिया है। आधा चम्मच राई और आधा चम्मच जीरा डाला है। अब हम इसे अच्छे से तड़कने देंगे।
उसके बाद हम बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। यहाँ पर मैंने तीन हरी मिर्ची ली थी और कुछ मैंने कड़ी पत्ते इसमें डाल दिए हैं। अब मैंने इसमें लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। इसे ज़्यादा बारीक नहीं किया है दोस्तों। अब ये अच्छे से पक जाएँगे तो हम इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज मैंने कट किए थे बारीक, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए, अब इसे अच्छे से हिला लेंगे और इन्हें पकने के लिए छोड़ देंगे। जब तक प्याज हमारे हल्के ब्राउन नहीं हो जाए, तब तक हम इसका और मसाला एक ऐड कर लेते हैं दोस्तों। मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है। बाउल में मैंने चार चम्मच दही लिया है, ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए फ्रेंड। फ्रेश दही लिया है मैंने यहाँ पे। इसी में हम हमारे सारे मसाले ऐड करेंगे। ये देखिए, हमने गट्टों में भी मसाले ऐड किए थे तो अब हम ग्रेवी के लिए कर रहे हैं। यहाँ मैंने आधा चम्मच हल्दी और दो चम्मच लाल मिर्च, डेढ़ चम्मच मैं यहाँ पर धनिया डालूँगी पीसा हुआ। धनिया से भी हमारी ग्रेवी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। आधा चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है और एक चम्मच अच्छा कलर आने के लिए मैं यहाँ पे कश्मीरी मिर्ची ऐड करूँगी। अब इन मसालों को अच्छे से हमें पका लेना है दोस्तों। ये देखिए, मैंने नमक प्याज के अंदर ही ऐड कर लिया है दोस्तों, जिससे हमारा प्याज अच्छे से भुन जाएगा। आप चाहें तो नमक कम या ज़्यादा आपके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैंने डेढ़ चम्मच लिया था। अब हम देख लेते हैं कि हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है तो हम हम इसमें जो हमने पेस्ट बनाया था दही का, वो भी ऐड कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। इससे हमारी ग्रेवी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनकर तैयार होगी दोस्तों। अब इसे भी हम पकने के लिए छोड़ देंगे हिला के। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ग्रेवी।
हमारा पूरा ऑयल ऊपर आ चुका है सब्जी का, ये देखिए। अब जो हमने गट्टे कट करके रेडी किए थे वो भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। ये देखिए, हल्के हाथों से ही मिक्स करना है ताकि हमारे गट्टे जो हैं वो टूटे ना। धीरे धीरे चलाएंगे। अब अगर आप टिफ़िन के लिए निकालना चाहते हैं तो थोड़ी सी सूखी भी निकाल सकते हैं। इस तरह से मसाला पक गया है। अब हम हिला के थोड़ी सी टिफ़िन के लिए अगर निकालना है तो सूखी सब्जी भी निकाल सकते हैं। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ये देखिए, गट्टे भी अच्छे से हमारे पक गए हैं और सब में मसाला अच्छे से मिल गया है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी मैंने दूसरा नहीं लिया है दोस्तों, जो मैंने बॉईल किए थे गट्टे वही लिया है। उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और फ्लेवरफुल रहता है। ये देखिए, इस तरह से मैंने दो बाउल इसमें पानी ले लिया है। ग्रेवी वाली सब्जी बेसन गट्टे की बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है दोस्तों, पर अगर बच्चे खाते हैं तो आप उनके लिए सूखी सब्जी भी निकाल सकते हैं। ये देखिए, हमारी सब्जी ऑलमोस्ट बनकर तैयार है। तो चलिए अब इसमें हम कसूरी मेथी भी ऐड कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक चम्मच कसूरी मेथी क्रश कर ली थी, ऊपर से हम ऐड कर सकते हैं और धनिया भी इसमें डाल सकते हैं बारीक कटा हुआ। ये देखिए, बेसन गट्टे में थोड़ा सा मैंने पानी ज़्यादा ही रखा है क्योंकि इसके बाद अगर ये थोड़ी सी लेट अगर अपन खाते हैं तो इसमें पानी वैसे भी कम हो जाता है। अब हमारी सब्जी बिल्कुल बनकर तैयार है दोस्तों। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है इसका और कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है ये बनने में। अगर आप एक बार बनाएंगे तो यकीन करिए सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। ये राजस्थान की स्पेशल सब्जी है, आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you.